पाठ दो, ऐसे बचा बालवन। पाठ का उद्देश्य, छात्रों को वृक्षों और पशु पक्षियों का महत्व समझाना, हर कीमत पर हरे भरे वृक्षों को बचाने के लिए प्रेरित करना, धरती पर जीवित रहने के लिए हरे भरे पेड़ पौधों का महत्व समझाना। पाठ का सार, हरे भरे बालवन को कटने से बचाने के लिए बूढ़ी अम्मा लीला देवी और बच्चे किस प्रकार पेड़ों से चिपक गए, आइए कहानी पढ़कर जाने। पठन से पूर्व छात्रों को समझाएँ कि किस प्रकार धरती पर कब्जा करने के लिए मानव ने वनों को काटकर धरती को पेड़ों से रहित कर दिया। धरती पर पेड़ों के बिना जीवन असंभव है। एक बाल वन नाम का उपवन था, उसके चारों ओर पेड़ ही पेड़ थे। आसपास के सभी बच्चे रोज वहाँ खेलते थे। बालवन में बूढ़ी अम्मा लीला देवी रहती थी। अम्मा के बस यही बच्चे थे। अम्मा को सारा दिन बच्चों के बगीचे में आने का इंतजार रहता था। बच्चे भी अम्मा से तरह तरह की कहानियाँ सुनते, कभी चाँद तारों की तो कभी हाथी की और शेर की। कहानियाँ सुनकर बच्चे बहुत खुश रहते थे। अम्मा भी कहानी सुनाकर प्रसन्न रहती थी। कहानी सुनते सुनते बच्चे पेड़ों पर चहचहाते पक्षियों की मधुर आवाजें सुनते। पेड़ों के ऊपर से रंग बिरंगे पक्षी ऐसे झांकते जैसे वे भी अम्मा की कहानी सुन रहे हों। जब बच्चे कहानी सुन रहे होते और पक्षी फल पेड़ से नीचे गिरा देता तो उस फल को पाने के लिए बच्चों में खींचातानी होती थी। एक दिन शाम को बच्चों ने देखा कि अम्मा बहुत उदास बैठी है। बच्चों के पूछने पर अम्मा ने बताया, अब मैं तुम्हें कहानियाँ नहीं सुना पाऊँगी। बच्चे यह सुनकर हैरान रह गए। वे चिंतित होकर अम्मा का चेहरा देखने लगे। तभी रिंकल ने पूछा, क्यों अम्मा, हमने कोई शरारत की है क्या? नहीं मेरे बच्चों, तुम तो बहुत अच्छे हो। कल कुछ अधिकारी आए थे, वे बता गए हैं कि यहाँ कार पार्किंग बननी है, सभी पेड़ काट दिए जाएँगे। पेड़ नहीं रहेंगे तो मैं भी यहाँ नहीं रहूँगी। न मैं कहानी सुना पाऊँगी, न पक्षी चहचहाएँगे और न तुम सब खेल सकोगे। कहते हुए अम्मा के गालों पर टप टप आँसू गिरने लगे। यह सुनकर भराए गले से दिव्या ने कहा, अम्मा, पेड़ हमारे दोस्त हैं, हम अपने दोस्तों को कटने नहीं देंगे। हाँ अम्मा, चित्रा, गौरव, करण और टीना की तरह पेड़ भी हमारे दोस्त बन गए हैं।
चंचल ने तुरंत कहा, गोरैया, मैना, गिलहरी, तोता और बुलबुल, ये सारे पक्षी भी तो हमारे साथ साथ अम्मा की कहानियाँ सुनते हैं। वे भी हमारे दोस्त हैं। पेड़ इनके घर हैं। हम दोस्तों के घरों को बचाने के लिए कुछ भी करेंगे। हम पेड़ नहीं कटने देंगे। बच्चे घर चले गए। अगले दिन सभी बच्चे बस्ती के अन्य बहुत से बच्चों को लेकर बालवन पहुँचे। थोड़ी देर बाद कुछ आदमी हाथों में कुल्हाड़ी लेकर वहाँ पहुँच गए। उन्हें देखकर सभी बच्चे पेड़ों के पास खड़े हो गए। अम्मा ने उन लोगों से पेड़ न काटने के लिए कहा। जैसे ही वे पेड़ों के पास आने को हुए तो बच्चों ने शोर मचा दिया। वे पेड़ों से चिपट गए। बच्चों का शोर सुनकर पक्षी भी ज़ोर ज़ोर से अजीब अजीब सी आवाज़ें निकालने लगे। कुल्हाड़ी वाले लोगों में से एक आदमी बोला, मैं इन पेड़ों को नहीं काट सकता। यह अच्छा काम नहीं है। सब बच्चे एक साथ चिल्लाए, हम पेड़ नहीं कटने देंगे। अचानक इतना शोर सुनकर बस्ती के अन्य लोग भी वहाँ पहुँच गए। अम्मा एक कोने में दुखी बैठी थीं। पक्षी भी मानो चीख चीख कर पेड़ काटने से रोक रहे थे। अर्णव जो सबसे छोटा था, तुतलाकर बोला, अंकल, मेरी दादी माँ कहती हैं कि किसी को दुख पहुंचाकर कोई भी सुखी नहीं रह सकता। कुछ बड़े अधिकारी भी बालवन पहुँच गए थे। चारों ओर से पेड़ों के काटने का विरोध सुनकर वे बोले, ठीक है, पेड़ों के न काटने पर विचार किया जाएगा। हम भी समझते हैं कि इस तरह पेड़ काटना अपराध है। अब यहाँ से कोई पेड़ नहीं कटेगा। कार पार्किंग कहीं और बनाई जाएगी। यह स्थान बच्चों का ही रहेगा। एक अधिकारी ने यह भी कहा, बालवन में सुंदर पौधे और झूले भी लगाए जाएँगे। इस स्थान को और सुंदर बनाया जाएगा। सारा बालवन यह सुनकर प्रसन्नता से झूम उठा था। पेड़ों के पत्ते झूम झूम कर धन्यवाद दे रहे थे तो पक्षी डाली डाली पर उड़कर चहकते हुए खुशी के गीत गा रहे थे। बच्चे भी अम्मा को खुशी से घेर कर खड़े हो गए। दो।